नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का नोटबुक आईएएस में स्वागत है। मैं यश कुमार आज आप लोगों के लिए बेहद महत्वपूर्ण एक टॉपिक लेकर आया हूं GI tag के बारे में, जो अभी हाल ही में तत्काल में दिया गया है। आपका हनुमानगढ़ी जो मंदिर है अयोध्या में स्थित है, उसी वहीं पर एक प्रसाद बनता है लड्डू, जो कि बेसन और देसी घी का, और वह यूनिक उसका टेस्ट और स्वाद रहता है, इसलिए उसे GI tag मिला है। और आप लोग जैसा जानते हैं 22 जनवरी को वहाँ पर भगवान श्री राम जी का भव्य मंदिर का स्वागत उद्घाटन हो रहा है, तो वहाँ पर श्रद्धालुओं का भीड़ लगा हुआ है। और जो भी श्रद्धालु भगवान श्री राम का दर्शन करने जाते हैं, उनसे पहले उनको भगवान श्री भगवान हनुमान जी का वहाँ पर दर्शन करना अनिवार्य रहता है। और एक मान्यता है ऐसा कि भगवान हनुमान जी को जो उनको लगाया जाता है, आपका सिंदूरी लगाया जाता है, तो वह सिंदूरी क्यों लगाया जाता है, इसके पीछे भी एक इंटरेस्टिंग कहानी है। मैं आप लोगों को जब पढ़ाने लगूंगा तो इसके बारे में जिक्र करूंगा। आइए हम लोग जी और GI tag क्यों दिया जाता है, सबसे पहले हम लोग यह देख लेते हैं GI tag क्यों दिया जाता है और GI tag क्यों आया यह भी हम लोग देखेंगे, और GI tag का मतलब क्या होता है इसके बारे में भी जानेंगे कि विश्व में GI tag सबसे पहले किस किस देश के प्रोडक्ट को मिला और यह क्यों भारत में इसके लिए अधिनियम लाना पड़ा, और GI tag किन किन प्रोडक्टों के लिए दिया जाता है और इनका ड्यूरेशन क्या होता है और इनका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या होता है और इसमें क्या जो ड्यूरेशन होता है GI tag then, देने का जितने वर्ष का, क्या उसको इंक्रीज उनको इंक्रीज किया जा सकता है वर्ष को। आइए इसी संदर्भ में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं अयोध्या। आप लोग इस समय जानते ही होंगे अयोध्या। अयोध्या में प्रसिद्ध जो प्रतिष्ठित हनुमानगढ़ी मंदिर है, भगवान श्री हनुमान जी का है, और वहाँ पर लड्डू चढ़ाया जाता है। उसी लड्डू को GI tag अभी हाल ही में दिया गया है। और यह जो लड्डू है इसकी विशेषता जो है, यह देसी घी से और बेसन से तैयार किया जाता है। आप देखिए, देखने में कितना मोहक लग रहा है और बेहद ही स्वादिष्ट होता है और यह मुलायम काफ़ी नरम होता है। तो इसको भी आप लोग देखिए। और GI tag कब कब आया, यह GI tag जो अधिनियम है, जियोग्राफिकल इंडिकेशन अधिनियम, उसमें रेगुलेशन और प्रोटेक्शन दोनों है। और यह आपका 1999 में आया था और यह 2003 में आपका 2003 में यह आपका प्रभावी हुआ था यह अधिनियम। आगे हम लोग उसके संदर्भ में डिटेल में चर्चा करेंगे। और यह जो लड्डू है हनुमानगढ़ी लड्डू, इसकी गुणवत्ता और विश्वसनीयता बहुत ज़्यादा है। जब भी कोई प्रोडक्ट को GI tag मिलता है, प्रोडक्ट कहिए या नेचुरल उत्पाद कहिए, प्राकृतिक या तो कोई एग्रीकल्चरल उत्पाद कहिए, उनको उनके यूनिक जो उनका गुणवत्ता है या उनकी एक यूनिक पहचान है, उसी के आधार पर उनको GI tag मिलता है और उनके संरक्षण की बात की जाती है, उन्हें प्रोटेक्शन दिया जाता है। और यह क्यों आया इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, विश्व में भारत का जो पहचान है वह प्राचीन काल से वैदिक वेद और हमारे पुराण जो हैं उसमें हमारे कई जो प्राचीन काल से परंपराएं चली आ रही हैं उसमें औषधियों के बारे में, पेड़ पौधों के बारे में उसमें डिटेल में दिया गया है। और डिटेल में जब दिया गया है तो उसमें आप जानते हैं नीम, हल्दी, हल्दी और आपका बासमती चावल, बासमती चावल, इसी को लेकर विवाद उपजा। विश्व में कई देश देश या कंपनियों ने इसको लेकर अपना कुछ परिवर्तन करके इस पर उन्होंने पेटेंट हासिल करने की कोशिश की। उसके बाद भारत सरकार को इस पर आवश्यकता महसूस हुआ तो उन्होंने इसके प्रिपरेशन और प्रोडक्शन और प्रोसेस को लेकर GI tag अधिनियम लाया गया था 1999 में। तो आइए इस इसके मांग में वृद्धि होगी। अगर मान लीजिए जैसे हम लोग लड्डू की बात कर रहे हैं तो GI tag जब दिया जाता है तो उसका एक ज्योग्राफिकल पहचान हो जाता है कि इस विशेष क्षेत्र में यह विशेष प्रोडक्ट का उत्पादन होता है अथवा इसका यहाँ पर विनिर्माण किया जाता है। तो इससे इस विशेष क्षेत्र में जो लड्डू है आपकी, उसकी मांग में वृद्धि होगी। अगर मांग में वृद्धि होगा तो निर्यात भी बढ़ेगा। जब निर्यात बढ़ेगा तो इन सब के वहाँ पर रोजगार का भी सृजन होगा और जब रोजगार का सृजन होगा तो उस विशेष एरिया में कुछ जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं उनका जब इनकम बढ़ेगा तो गरीबी, अन्य चीज़ें उससे वह बाहर निकलेंगे। आइए हम लोग उत्तर प्रदेश के बारे में बात कर रहे हैं तो उत्तर प्रदेश का कुछ अभी तक जो महत्वपूर्ण प्रोडक्ट को GI tag मिला है उनके बारे में हम लोग देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में कुल 12 प्रोडक्टों को GI tag दिया गया है।
और यह जून 2023 तक है। और इसमें सात प्रोडक्ट जो GI tag दिया गया है, इसको भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। अमरोहा का ढोलक, यह ढोलक इतना अच्छा है, आप लोग यहाँ देखिए तो यह जो तैयार किया जाता है, यह आम कटहल की जो लकड़ी होती है, कटहल को आपका सुपर फ़ूड की श्रेणी में रखा जाता है। और सागवन सागवन होता है और जानवरों जानवरों में विशेषकर बकरी बकरी की खाल से जो तैयार किया जाता है इसको, यह देखिए यह लकड़ी है, इस, इसको आपके आम और कटहल की लकड़ी और सागवान की लकड़ी से तैयार किया गया है। और दोनों तरफ़ यह आप जो देख रहे हैं, जो लगाया गया है यह परत, यह आपका खाल है जो कि बकरी के खाल से बना है। और बागपत गृह साज सज्जा दूसरा जो महत्वपूर्ण है, यह बागपत और मेरठ वाला जो एरिया है, वहाँ विशिष्ट हथकरघा जो घरेलू साज सज्जा है, यह सूती धागों से तैयार किया जाता है। आइए हम लोग आगे देख लेते हैं। बाराबंकी हथकरघा उत्पाद, यह जानते ही हैं आप लोग, लगभग पचास हजार बुनकर और बीस हजार हथकरघा इससे जुड़े हुए हैं, आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। और यह काफ़ी महत्वपूर्ण लघु और कुटीर उद्योगों में इनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहता है। और वहीं पर कालपी हस्त निर्मित कागज़ की बात की जाए तो इसको भी दिया गया है GI tag. और महोबा का गौरा पत्थर हस्तशिल्प जो हाथ के द्वारा तैयार किया जाता है उसको भी दिया गया है। और इसकी अद्वितीय पत्थर शिल्प है, मतलब कि यह यूनिक इसमें कारीगरी देखने को मिलती है। अगर वहीं देखा जाए, बात किया जाए मैनपुरी तासकसी का, तो यह पीतल, तांबे या चांदी के तारों को लकड़ी पर लपेट कर उसको जड़ के बनाया जाता है। संभल हाथ क्राफ्ट की बात की जाए तो यह मृत जो जानवर होते हैं उनके रॉ मटेरियल से यह तैयार किया जाता है। अगर वहीं हम लोग GI tag की विशेषता के बारे में बात कर लें तो GI tag सबसे पहले जो भारत में दिया गया था वह दार्जिलिंग का चाय था। आप लोग जन, जैसा जानते हैं भारत में सबसे पहले बिजली का भी उत्पादन दार्जिलिंग में ही हुआ था, यह लो, आप लोग याद रखिएगा। फिर कांचीपुरम सिल्क साड़ी जो है यह बहुत महत्वपूर्ण, बहुत ही कॉस्टली साड़ी होती है, यह सोने से भी तैयार किया जाता है, यह इसको भी GI tag दिया गया है। और अगर वहीं देख लिया जाए भौगोलिक संकेतक पंजीकरण एवं संरक्षण अधिनियम 1999 के अंतर्गत, और इसका जो लागू हुआ था यह आपका 15 सितंबर 2003 को यह अधिनियम प्रभावी हुआ था, मतलब लागू हुआ था। और यह जो आपका है यह बौद्धिक संपदा अधिकार और व्यापार संबंधी पहलुओं पर डब्ल्यूटीओ, आप लोग जैसा जानते हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ, इसकी स्थापना हुई थी आपका 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। तो इसी के तहत आपका डब्ल्यूटीओ और आपका ट्रिप्स है, इसके मध्य समझौता हुआ, उसी समझौता के अंतर्गत यह चीज़ें आई। आइए हम लोग नोटबुक आईएएस के बारे में बात कर लेते हैं। आप लोग गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, वहां पर notebook IAS white media education for all type कीजिए। टाइप करने के बाद हम लोग संघ लोक सेवा आयोग और राज्य लोक सेवा आयोग बीपीएससी, यूपीपीसीएस, एमपीपीसीएस जितने भी परीक्षाएं निकाली गई हैं आयोग के द्वारा, उन परीक्षाओं के प्रारूप के अनुसार हम लोग रिसर्च बेस्ड जो है हम लोग टेस्ट पेपर करा रहे हैं, ताकि आप लोग जो परिश्रम कर रहे हैं, जो टारगेट बनाए हैं, उसमें आप लोगों को एक वांछित सफलता हासिल हो। और हमारे इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस पर कमेंट भी कीजिए। आप लोगों को जो भी दिक्कत आ रही है कोई चीज़, उसको हम लोग सुधारते हुए आगे बढ़ते चलेंगे। धन्यवाद।